अगर कोई भी लॉग ठीक है और लॉग बनाता है लेजिसलेचर बनाते हैं अगर लेजिसलेचर दोवारा बना गया कोई भी लॉग जो है हमारे फंडामेंटल राइट्स के खिलाब जाता है तो आर्टीकल 13 के अंदर जुडीशरी जो आती है और क्या करती है जुडीशल रिव्यू करती है और अगर उसे लगता है कि ये फंडामेंटल राइट्स क्लाब है तो उसको क्या करती है नल एंड वॉइट मतलब उसे निरफट कर देती है जैसे कि इसका example देखे आपको समझाओं कि जो आपका Information Technology Act का जो section 66A था Supreme Court ने उसको क्या बोला कि ये fundamental right का violation कर रहा है तो उसको strike down कर दिया उससे क्या कर दिया unconstitutional खोशित कर दिया तो हमने क्या देखा जुडिशियल रिव्यू जो होता है आर्टीकल 13 के अंदर होता है इसके अंदर जो है Supreme Court जो है क्या चेक करता है वैदर वैदर की जगर लिप दो Supreme Court check the constitutional validity of any law made by legislature legislature के दोरा जो भी law बनाया जाता है उसकी क्या करता है validity check करता है और वो checking क्या करता है कि वो fundamental right के against जा रहा है कि नहीं जा रहा है यह main जो है मकसद होता है किसका judicial review करने का तो एक तरीके से कह सकते हम कि कि judicial review का करता है प्रोटेक्स्ट दा fundamental right यह मैं लिख सकता हूँ बिल्कुल लिख सकता हूँ कि judicial review क्या करता है fundamental rights को क्या करता है प्रोटेक्ट करता है फिर इसके बार हम देखते हैं judicial activism क्या होता है अगर judiciary थोड़ा और active role करने लग जा रही है और उसका मकसद है कि social justice को हर किसी को क्या करना प्रोवाइब करना तो ऐसे केस को बोलते है जुडिशल activism तो इस सौट में अगर हम लिखें कि जुडिशल activism में जो हमारे courts होते हैं वह जुडिशरी है वो क्या करती है dispense the social justice समाजिक नाई को क्या करती है वह आम लोहों तक और आम जनता तक जो है पहुचाती है किसके थुरू जुडिशल activism के थुरू जुडिशल activism जो है कोई जो court है जो supreme court हो गया वो कैसे लेता है जुडिशल activism वह शू मोटो ले सकता है अपनी खुद की मरजी के नुशार ले सकता है दूसरा ले सकता है अगर किसी ने PIL दायर कर रखे तो उस PIL को सुनने के दौरान जुडिशल के थूरू भी ले सकता है तो जुडिशल activism क्या करते है जनरली वाई शूमोटो मतलब सेल्फ दूसरा PIL के थूरू और तीसरा क्या है कोई जो है डॉक्टराइन जो है कोई निव डॉक्टराइन जो है उसके थूरू जनरली जो है जुडिशल activism का step लिया जाता है अब इसकी जब तक example नहीं दे हुए आपको समझ में नहीं आएगा और एक हम बहुत बड़े question की तरफ जा रहे हैं अभी शुरू में लग रहा हूँगा कि हो क्या रहा है धीरे धीरे देखना यह जो आज का जो lecture है आपको बहुत सारे doubt खोलेगा और जो है एक perfect answer की तरफ आपको धीरे पर जिरे लेकर जाएगा इसके final example यहां सकते है जूडीश्य अक्तिविजम के जैसे की सबसे final example पर इसका Кेशव नदा भारती case से केशव नदा भारती case में क्या वो लगना सुप्रीम Supreme Court ने कहा था कि इस्टक्चर का Concept दिया है किसका Concept दिया और यह यह जर्थ है जुटीर एक्तिविजम केई के शबा रून की तरह लानग moral रहे बेशिक इस्ट्रक्चेन तो केस भार्टी केस में क्या मिला था डॉक्तराइन ओ बेसिक इस्ट्ख्चेर अर्थार्थ पार्लामेंट जो है किसी भी फटनामेंटल राइट को जो है छोटा नहीं कर सकती या सको उठा नहीं सकती अगर वो constitution का क्या है basic structure है और basic structure में बहुत सारी चीज़ा आते हैं इसको already हमने देख रखा है तो अभी खाली इतना देखो कि किसके तुरू जा रहा था judicial activism के तहर ठीक है दूसरा case जो है वो है collegium system collegium system दूसरा example है किसका judicial activism का collegium system collegium system भी थोड़ा हम advance में बार पढ़ेंगे अभी नहीं पढ़ेंगे अभी खाली सुन लो क्योंकि जब collegium system आया तरह तो फर्स judge case second judge case इस तरीके case जो है महां पढ़ने पढ़ेंगे लेकिन यह सब किसकी देन थी supreme court की बार बार जो है उन्होंने judicial activism के तहर क्या है collegium system को पूर्णा जो आज जो इसको आधार और जो structure मिला है वो किसकी देन है judicial activism की ही देन है 2001 में supreme court ने एक बहुत बड़ा verdict दिया था कि midday meal के midday meal जो है जो midday meal जो है यह provide किया जाहे किसको school children को midday meal to school children यह भी supreme court की देन है तो judicial activism में supreme court क्या कर रहा है social justice provide कर रहा है su motor action के थुरू या PIL सुनने के दौरान और कोई new doctor and के थुरू यह सारी चीज़े कर रहा है judicial activism अब हम पढ़ेंगे judicial overreach अब यहाँ लोकों को confusion होना सुरू हो जाहेंगा judicial overreach जर्णली जोडिशल एक्टिविजम और judicial overreach में बहुत ही minute difference होता है ठीक है there is a very thin line between judicial overreach and judicial activism यह हमारे उपर कभी-कभी हम इतने confused हो जाते हैं कि किस चीज़ को हम judicial overreach में रखें है judicial activism में रखें ठीक है इवन जो political जो इंडियन पॉलिटी के जो बड़े-बड़े scholar है वो भी लोग confused हो जाते हैं क्योंकि constitution में खहीं पर भी defined नहीं judicial activism क्या होता है judicial overreach क्या होता है judicial review जो है article 13 के अंदर defined है जब यह जो यह defined ही नहीं है तो यह हम क्या करते हैं अपनी understanding के तुरू जो है अलग-अलग जगेश की अलग-अलग व्याठ्खे बिलती है लेकिन फिर भी जर्नली judicial overreach कब कहा जाता है जब court ठीक है जब judiciary judicial activism से एक step आगे बढ़ जाती है और judicial activism को convert कर देते हैं इसमें judicial adventurism में उस case को बोलते है judicial overreach पहले परिवासा लिए फिर उसे example से समझेंगे judicial overreach का मतलब क्या है one step ahead of judicial activism जे short form लिख दी ठीक है ना एंड गोस तुवर्ट्स जुदिशल एडवेंचरिजम फिक है एडवेंचर करना जो हता है वही spelling है इस नोन एज जुदिशियल ओवर रीच अब जुदिशल ओवर रीच अगर आपको इस definition से भी समझ में नहीं आता यह definition सीधे करें कि जुदिशल अक्टिविजम से और आगे की स्टेफ बढ़के एडवेंचरिम जैसे कुछ काम करना जुदिशल ओवर रीच कहलाता है अगर आप ऐसे नहीं पेचान पाते तो एक और तरीका है पेचान देगा अगर कोई भी लॉव ठीक है ना जो लेजिसलेचर आराम से बना सकते हैं लॉव बनाना किसका काम है लेजिसलेचर का बनाना है ठीक है पारलामेंट में बनाते हैं और स्टेट लेजिसलेटिव असेम्बिली में बनाते हैं अगर वो काम ठीक है कौन करने लग जाए जुदिशिरी करने लग जाए तो वो केस किसके कहलाते है ज की लाओ इस लाओ इस तू बी मेड बाई आइधर पार्लियामेंट और इसके दुरू इस्टेट लैसलेटिव असेमली इसी के दुरू लाओ बना जासे हैं बड़ इफ सुप्रीम कोर्स जेव मतला जुडिशल ओवर इच एग्जक्ट जो है यह डेफिनिशन में आपको नहीं लिखना है ठीक है यह केवल मैंने आपकी अंडरस्टेंडिंग के लिए बनाए गई है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट क्या करता है सीड़े ओर दे देता है वो लौ नहीं बनाता लेकिन लौ ब्रव मेकिंग ब्यूडि को चैलेंज कर देता है कि आप अगर ऐसा नहीं कर पा रहे हो तो अब हम करके इसको दिखाएंगे जो काम आप नहीं कर पा रहे हो वो हम करके दिखाएंगे तो वो क्या क्या नाहीं लाओ जूडिशल ओवर इस डेफिनेशन को फिर बुलना हूं वहाँ पर नहीं लिखनी है यह केवल अपनी सेल्फ अंडर्स्टेंडिंग के लिए पॉइंट आपको लिखना है अब इसके एर्जाम्पल देखते हैं सबसे बड़ा एक्जाम्पल हम इसको देखते हैं जो रिसेंट में एंजेक का नाम आपने सुना ही होगा ठीक है सरकार ने जो है एंजेक का घतन किया एंजेक क्या था नैशनल जूडिशियल अपॉइंट्मेंट कमिशन ठीक है लेकिन सुप्रियूपोट ने इसको क्या बोल दिया कि यह अन کंस्ट्ट्वीशनल है क्या है नलेंट वॉइड है यह किसकिसमें जाता है जूडिशियल में ठीक है हाई कोट ऑफ इलावाद मतलब इलावाद के हाई कोट ने एक रूल निकाला था जिसके तहर जितने भी ब्यूरुक्रेट्स हैं उनके बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ना चाहिए लेकिन सुप्रीम कोट ने उसको क्या कर दिया था नालेंडबॉइड मतलब उसको खारिस कर दिया था वो भी केस किसमें जा था जुडिशल ओवरिच में लिकर बेंग का भी केस आया था कि स्टेट हाईवे और नैशनल हाईवे के पांसो मीटर तक ठीक है कोई भी एडवर्टीजमेंट नहीं लगेगा लिकर का सराप का ये कोई भी बार की दुकान न कर दिया वो जो काम सरकार को बनाना था वो उसने खुद कर दिया तो ये किसमें गया केस जुडिशन ओवर रिच में तो एक्जामपल कौन कौन से हुए साइडा एक्जामपल एक्जामपल इलावाद हाई कोर्ट की डिसीजन का ठीक है और बता दिया कि अपने बच्चे को क को सा हो गया लिकर बेंग जो सराव का बेंग किया था पांसो मीटर तक नेशनल हाईवे और इस्टेट हाईवे से तो ये सारे किसमें गये आपके केस जुडिशन ओवर रिच में ठीक है यहां तक आपको समझ में आ गया हुआ अब हम देखेंगे कि अच्छा अब हम यह सब और एक्जेक्यूटिव है उसमें क्या उन्चे परफेक्ट बैलेंस होना चाहिए को दोनों और गन्स को एक दूसरे पे क्या ना इंटर्फियर नहीं करना चाहिए मामले में दोनों की जो लच्छमन रेका है वो दरधारित होनी चाहिए लेकिन फिर भी सोचो कि सुप्रीम क यह जो आर्टीकल है इतनी बड़ी पावर दे देता है कि जण हित्म है या किसी भी इंसान को कोई भी एंड़ जस्टिस देने में सुप्रीम कौड आ सकता है वो कहलाता है आर्टीकल 142 इसकी अग्जेक्ट डैफिनिशन अभी हम आगे जाके पढ़ेंगे लेकिन अभी 50 और 142 का मैंने कहा दिया आपको एक idea दिया अब हम देखेंगे कि judicial over rich होने से क्या क्या implication होते हैं और ये question 100% आने के chances बनते हैं ठीक है तो अब इसको रब करते हैं आगे बढ़ते हैं अब हम क्या पढ़ेंगे implication of judicial over rich judicial over rich होने के क्या क्या implication हो सकते हैं पहला implication होता है कि it destroy the basic fabric of constitution under constitution which are mentioned in article 50 मतलब separation of power दोनों की power जो है अलग-अलग separate है फिर भी जो है अगर judicial over rich हो रहा है तो infringement है कि इसका article number 50 का और ये basic जो है constitutional का जो basic fabric है उसको क्या कर रहा है destroy कर रहा है या आप ये भी कह सकते हो कि it destroy the spirit of constitution क्योंकि democracy में हमेशा क्या है article 50 के अंदर की power कुछ किया गया है अच्छी तरह divide कर दिया गया है उसके बाद भी अगर ऐसे case हा रहे है तो इसका जो है वो क्या है इसके घादा के मतलब इसके खिलाब में जाता है फिर उसके बाद दूसरा implication क्या हो सकता है it create sense in people about the inactivity of legislature क्योंकि हम लोगों के जन्राली दिमाग में क्या है कि legislature जो है जो हमारी जो लेजिसलेचर का हो गया पार्लामेंट हो गई और state legislative assembly हो गई वो जो है हमने चुनके भीजा है वो हमारी लिए कानून बनाएंगे लेकिन अगर बारबाद supreme court आने लगे बीट में तो हमें क्या ऐसा लगेगा कि बैचारी यह लोग कुछ नहीं कर रहे है सब कुछ कौन कर रहा है supreme court कर रहा है और यह जन्ता के पास जन्ता की दिमाग में गलत message जा सकता है और तो सोचेगा क्या सोचेगा अने लेक्टेट क्यों लिखा अंडराइन क्योंकि judiciary में हम चुनते नहीं है न किसी को कि कौन supreme court का जज़ बनेगा कौन chief justice और इंडिया बनेगा लेकिन हम किसको चुनते हैं अपने MPs और MLE को तो legislature को हम चुनके भीज रहे हैं लेकिन इहां पे क्या हो रही है tyranny of unelected ठीक है टी वाई आर एडवल एन वाई अन एलेक्टेट लोग हैं उनकी टैरेनी हो रही है किस पे जो हमारे elected elected represented है अर्थार जिनने हमको हमने जिनको चुनके भीजा है उनकी नहीं चल दे किसकी चल लिए इनकी चल लिए तो इसको सीधे लिखो tyranny of unelected पूरा sentence कर देते हैं यह तो आप कुछ भी सैंस लगा दोगे इन्ने डेमोक्रेसी ओवर elected representative सामझमा आ गया कि हमारे elected representative पे क्या है टैरेनी हो रही है किसकी unelected जो है लोगों क्या unelected का मतलब कान हो गया हमारी judiciary पर हमें एक तंज कस रहे हैं फिर उसके बाद क्या है कि इट रिडूसेज ट्रस्ट इट रिडूसेज ट्रस्ट ठीक है amongst people amongst people about institution मतलब institution जो सरकारी institution है उन पे से क्या हो रहा है हमारा ट्रस्ट जो है देरे देरे उठता जाएगा कि हमारे तुमारे में एक institution आगा क्या आप सुप्रीम को या जूडिसरी तो ऐसा हमारे साथ नहीं होना चाहिए और लाश्ट पॉइंट हम क्या बना सकते हैं एक दो तीन चार चार पाइंट बना है पाइसा पॉइंट आप बनाने कोशिस करते हैं इट दिख रहा है नहीं हापे सबको इट वेस्ट प्रीश्यस टाइम और जूडिसरी जूडिसरी का जो प्रीश्यस टाइम है वो बरवात होता है कि यगर वो कानूर बनाने लग गई तो interpretation of law कौन करेगा इतने सारे case जो already pending पड़े हैं उन पर judgment कौन देगा ठीक है तो bracket में लिख देना lots of case are still pending in judiciary ठीक है तो उनको अपना काम करना चाहिए जूडिसरी का basic काम क्या होता है interpretation of law ठीक है कि वो जो है बैद है की नहीं है यह हो गए क्या implication of judicial over which समझ में आ गया अब इसको रब करते हैं अब आगे हम पढ़ते हैं कि कौन कौन से case हाल के पांच मतलब पिछले पांच साल में हुए हैं जहां पर क्या है जूडिसरी ने कुछ कमेंड करे हैं किस पे हमारे लेजिसलेटर पे उन में से भी कोई भी में एक्स्रीमप्ल तो ठाट कर भी कहाँ डाल सकते हो जुडिसलेटर अक्तिविझम में डाल सकते हो एक्स्त्रीमख से सथिति डाल सकते हो जनल कैसeden किसमा सतथ जोड़ सथी तो तो मैं आपको छोड़ूद सारे इसके बाद आपको बताता हूँ सबसे पहला जो अलेटी हमने पढ़ा का है एंजेक एड़रेट अनकंसिटूशनल ठीक है यह तो आपको बताईए के एंजेक अनकंसिटूशनल फिर कुछ साल पहले आपने देखा था जब जेस्टिस ठाकूर चीफ जेस्टिस ऑफ इंडिया थे ठीक है तो वह क्या करते हैं मीडिय के सामने उनके आंसुदग आ गए थे ठीक है उन्होंने बूला था सिदे सरकार पर बोल दिया था कि जो जूटीशरी है उसको जो अपॉइंटमेंट नहीं हो रहे हो सरकार के कारण नहीं हो रहे मतलब यह बीच में क्या गर रहे हैं बैरियर डालने हैं और उसके बा जो है हमारे लौ मिनिश्टर जो है वो सामना है तो नहीं अपना पर्च रखाता है तो वह केस भी हम यहां पर लिखेंगे की कि ट्रीटन कि जुडिशियल एक्षन कि ओवर गवर्मेंट कि इस नौट कि फिलिंग कि अगर जो है आपने जो साड़े चार सो चानिस के आस्वाज जो है वेकंसी है इनको आप फुल्फिल नहीं करोगे तो क्या होगा सरकार के उपर जुडिशियल एक्षन लिया जाएगा तो इसको आप फोर फोर्टी कर दो कभी निविस पेपर फोर फोर्टी यह आता था ठीक है ना अब तीसरा पॉइंट देखते हैं रिमूबल of क्या प्रैसीड dissolved in उत्राकंड उत्राकंड सरकार जब उत्राकंड में हरी सरावत कि सर्कार थी तो कुछी जो है वीजिश आ गया ठा कि जो है कुछRE क्से जो है मलेस जो है वो छोड़के चले गया थे ठीक है ना तो की सरकार को भौमत है की नहीं है यह पता करने के लिए फ्लो टेस्ट पर चार्च करानी चाहिए लेकिन फ्लो टेस्ट ना होके सीधे क्या हो गया था प्रेशिडेंट लूग रूल जो है लगा दिया गया था जिसे सुप्रीम कोर्ट ने तुरंत हटा दिया था ठीक है तो रिनूवल ओफ प्रेशिडेंट रूल इन उत्तरफन ठीक है बैगेट में लिपनो हरीस रावत गवर्वर्मेंट ठीक है ना और इसमें यह भी तक बोल दिया था कि जो प्रेशिडेंट है वो राजा नहीं है यह तक स्टेटमेंट एरिया था कि इसने जूगी शिर्विश ने अगला जो है अरणाचल प्रदेश केस था अरणाचल प्रदेश में क्या कर दिया था कि जो स्पीकर है उसकी पावर को सप्रेस करके जो गवर्नर है उसने असेंबली को क्या कर दिया था बुला दिया था तो वो चीज जो है सुप्रिम कोट ना के रोकी कि ऐसा नहीं होना चाहिए इजर्व दी पावर और इस्पीकर इन औराचल प्रदेश केस ठीक है वेर गवर्नर पाल दी असेंब्ली ठीक है ना गवर्नर ने जो होटल तक में मीटिंग बुलाने लग जये तो जो अगर किशी कह गहते हैं स्पीकर ने किक है दल वदल कानुमिके अंदर अगरमालो किशो सस्पेंट भी कर दे गया है तो उसकी सुमाई हो सकती है लेकिन उसके काड़ अचानक से कि अगर तो सरकार कोई भंकरा दो गवर्नर यह सब नहीं करना चाहिए फिर उसके बाद एक और वर्टिक्ट आया था कंस्टूशनल बेंच वरीटी से वर्टिक्ट आया था मतलब साथ लोगों ने पक्ष में दिया था इसमें इसमें यह था कि स्टेट जितने भी स्टेट है कैन लेवी टैक्स और इंट्री ऑफ गुट्स इन देर स्टेट मतलब के से था कि जो स्टेट गर्मेंट है अलग अलग राज है उत्तर प्रदेश तमिल्लाड उत्रा खनेशा अगर कोई ठीक है ना दूसरे स्टेट से या बहार से कुछ भी जो है इनके अंदर आ रहा है इन स्टेट में इंटर कर रहा है तो उस पे टैक्स लगा सकते नहीं लगा सकते तो इस पे सुप क्योंकि अगर देती है अच्छे नंबर दे जाती है लिकर में यह तो आप सबी को पता हुआ लिकर बैं एटारेट नेशनल हाईवे इस्टेट हाईवे और प्रेकिट में पांसो मीटर का कुछ समझ जाना मैं क्या कहना चाहूं अगला क्या हो सकता है कि फायर क्रेकर्स थे ठीक है फायर क्रेकर्स जो है उन पर बैंड लगाया दिया गया बैंड और मैनुफेक्चरिंग और फायर क्रेकर्स इन एंसियार डेली में जो है उस वीजिन में जो है पटाके बटाके नहीं बनेंगे और इशन डिवाली पर भी क्या बोलते था कि 10 वज़े के बाद तो 377 ठीक है जो है इसको अनकंस्ट्टूशनल करार दे गया था मतलब अब इसमें कोई सजागा प्रभदान नेवगा आईपीशी की धारा कौन सी 307 ठीक है जो LGBT के लिए है ठीक है यह तो सबने सुनी होगी फिर उसके बाद सुप्रेम कोट ने अभी हाली में क्या था पट्टा स्वामी केस में क्या दिया था कि प्राइवेसी जो है उसको ट्रीट किया जाए ऐसे फंडामेंटल राइट यह भी आप लोग ने सुनाई होगा फिर इसके हज़ाग लिए अगी थिरिपल दलाक भी जो है यह 5-2 दलाक और देपल लॉमा के आथिकारों के खिलाब और सरकार को जलदी एक नया काणू लाना चाहिए जिससे इसको जल्दी से जल्दी के अगरे रोका जाए तो यह वाला केस भी लिख सकते हो अब लेडिस की बाद हो रही है तो रिशेंट केस कौन सा है सप्री माला वाला ठीक है सप्री माला के आगे लिख दो इंटरी ओफ गूमेन अब लिखो शप्री माला स्राइन जो कितने साल से पहल लगा रहा तो अभी रिशेंट्ली दो लेडिज और उन्हों ने इंटरी करी थी ना तो वो सुप्रेम कोड ने साथ बोल दिया था की महिला को बी पूरा दिकार है सब रिमाला स्राइन में जाने का ठीक है यह सब किसकी देन थी सुप्रीम कोट की देन थी फिर आईटी एक्ट जो है आईटी कौन सा है इन्फॉर्मेशन टेकनोलजी एक्ट की 66 एक को क्या करा था अन कंस्टूशनल करा था अभी मैंने पहले बताए भी आपको ठीक है फिर उस यह बिद्फ प्लेस को मार देती उस पे किसी पे सजा नहीं होती बोरत है कि भीड पर कुछ नहीं कर सकते wij कुछ ऐसा कानून बनाओ जिससे कि जो यह अदे को रोका जाए नहीं कि कि मेक लॉव और इस्टॉपिंग मौव वाइलेंस ठीक है ना यहीं मैं आपूंका रंटे फिर पढ़ा रखा है फिर उसके बाद जो है सब्री माला हो गया आपका क्या करते हैं कि सुप्रीम कोट ने कावेरी वाटर बिस्प्यूट करनाट का जो है दो हजार ठीक है और पानी किस किस यूनिट में देते हैं क्यूं सेस में देते हैं सी यू ऐसी है दो हजार क्यों से जो है वाटर रिलीज करेगा किसको तमिल लाडू को यह भी इतना अच्छे नंबर मिलेंगे इसके बाद जो है यह तक कहा किया रहा कि सुप्रीम कोट ऐसे केस को नहीं सुनना चाहिए लेकिन सुप्रीम कोट ने बोला था कि हमारा पूल का अधिकार है आर्टिकल 142 के अंदर कि हम किसी भी केस को सुन सकते हैं बहले ही वो ट्रिबूनल का क्यों ना हो तो यहां तर लगवाल लगवाल हमने सारे केस पढ़ लिए छोटे मोटे कुछ रहे कर रहे होंगे एक बार काउंट कर लेते हैं एक दो तीन चार पांच शेट सा आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा तो मतलब है एक छूट रहा है बी सी सी आई ठीक है ना बी सी सी आई में रिफॉर्म के लिए जस्टिस लोधा वाया फिर उसका जस्टिस लोधा की कुछ जो है चीजों को सुप्रीम कोट ने माना फिर उसने अपना आदेश दिया तो बी सी सी आई में भी रिफॉर्म करने के लिए कौन आये था सुप्रीम कोट आये था तो यह सारे जो है केस जो है हमको कुछ में से कुछ भी हम आपे लेख सकते हैं तो यह पिछले पांच साल में इंटर्फियरंस हो रहा है किस कि जूटिशिय कर रही है क्योंकि इमेंसे आदेश चीज जो है लेजिसलेचर हमारा खुद बनाने में सक्षम है लेकिन जूडिशियरी ने आदेश दिया है कि सहाव आप खाली ना बैटें ऐसा काम करें तो यह क्या है जूडिशियल अक्टिविजम है ठीक है ना किसी को सोशल जस्टिस प्रोवाइड करना और सुप्रीम कहता है कि ऐसा होगा मतलब लॉग जो है खुद लॉग ऐसा ही बना दिया तो उसको क्या बोलेंगा जूडिशल ओगरीच कर रहा है कि आप कौन गर्मेंट कुछ ऐसा कानून लेकि आए और कहीं कहीं पर कैसी आदेश दे रहा है जैसे दोजाज जो है कि उसस्वानी टमिलना लेकिन सुप्रीम कोट ना की बीट में दे दिया ठीक है आई टी की आलिया को सीधे भंग कर दिया ठीक है तो यह सारी चीजें अगर वह केवल एक आदिश देरा कि आप ऐसा करिए ऐसा करना चाहिए तो उसका एक्टिविजम है लेकिन खुद ही नियम बना दे रहा है तो उ इसमें भी आ सकता है लेकिन हम किस इंटेंसिटी से देख रहे हैं या किस परस्पेक्टिव से देख रहे हैं उसके यह मैटर करता है ठीक है जी तो इस चीज को हम यहाँ पे जो है जूटीशरी में हमने तनी चीज़ें पढ़ ली अब हम क्या पढ़ते हैं कि कुछ अमेंड राइट को छेखार करने के लिए सुनू से ठीक है संकरी प्रसाद से लेके लाश्ट की केस जो है उनको भी हम डिसकस कर लेते हैं तो उससे अब और पर जलेगा कि जूटीशरी ने कब-कब हमको सेफ भी किया है क्योंकि यह कोश्टन दोनों तरह का है जूटीशल एक्टिव प्रदारी की वो सामने आए ठीक है ना वो खाली तो नहीं बैटे सकते हाथ में हाथ रखके वो स्यूमोटो एक्टिशन ले सकते हैं तो एक तरीके से वो डेमोक्रेशी के जो सोशल जस्टिस है ठीक है जो डीपीएसपी में कहा रखा है कि सोशल एकॉनोमिकल पॉलिटिकल जो है नयायत दिलाना है उस नयायत को ही तो दिला रहा है एक तरीचे सविदान के पक्ष में भी काम कर रहा है वो ठीक है तो उस चीज को भी थोड़ा हम पॉजिटिव चीज को भी देख लेते हैं सबसे पहले हम पढ़ रहे है क्या संक्री प्रसाथ केस हैं इसक्री प्रसाथ केस में जो कोड ने बोला था कि पार्लिमेंट जो है इसको क्या कर सकती है अमेंड कर सकती है तो इसका उक्कम क्या था पार्लेमेंट कैन अमेंड फंडामेंटल राइट इन्होंने लॉजिक ये दिया था कि जो पार्लेमेंट अमेंड करती है ठीक है ना किसी भी फंडामेंटल राइट को तो वह ऐसे काउंट होता है constitutional law ठीक है वो कोई ordinary जो है law count नहीं होता है तो कि वो constitutional amendment होता है law की जागे लिए से constitutional amendment होता है और जो article 13 है जो क्या कहती है कि judicial review होगा वो कहते है कि judicial review कि इसका law का होगा मतलब कि जो constitutional amendment है वो judicial review के अंदर नहीं आते ये इनका logic था क्योंकि fundamental right को amend करना ठीक है न क्या है constitutional amendment करा जाएगा और constitutional amendment जो है simple law नहीं है और जब law नहीं है तो article 13 के अंदर उसका judicial review नहीं किया जा सकता ये इनका logic था समझ मा आ गया मतलब fundamental right से कोज़ भी छिडखा नहीं हमें करनी है तो constitutional amendment की थू करेंगे और जबकि article 13 judicial review जो है वो केवल जर्नली ordinary law को जो है उनको देखता है तो ordinary law है नहीं तो constitutional amendment है तो इस बहाने से जो है ये जो है बहाना बहुत बोलो इसको क्या बोलेंगे ये logic दिया गया इसमें संकरी प्रसाथ केस 1951 में सीधे फंडा की parliament can amend fundamental right किसका outcome था इस वाले case का फिर उसके बाद आया बोलक नात केस 1967 गोलक नात केस में क्या judgment आया ये judgment आया कि जो parliament है ठीक है वो fundamental right को छोटा नहीं कर सकती उसको हटा नहीं सकती उन्होंने स्टेटमेंट यह था कि फार्लयामेंट पार्लयामेंट केंड नौट एब्रिज और टेक अवे एनी fundamental right तो इनका outcome लिख देते हैं पार्लयामेंट केंड नौट एब्रिज और टेक अवे एनी fundamental right को छोटा नहीं कर सकती और हटा नहीं सकती कौन पार्लयामेंट यह किसमें दिया था गोलखनात केस में 1968 में अब ऐसा नहोंने क्यों बोला इन्होंने बोला कि जो constitutional amendment है वो भी सब्जेक्टेट टू जुडिशल रिव है उन्होंने क्या बोला constitutional प्रूट्पर्शनल पर लिखते लिखते रिखते कंस्टूशनल जो amendment है इंट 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 आल्सों कमस अंडर जुडिशल रिव्यू तो मतलब आर्टिकल 13 जुडिशल लिव्यू जो है अब constitutional amendment भी उसके अंदर जाचे जाएंगे यह कहना तक इसका बोलगना केस का ठीक है फिर इसके बाद क्या हुआ पार्लैमेंट को समझ में नहीं आए पार्लैमेंट को लगा कि judiciary हमारे अंदर क्या कर रही है इंटरसेर कर रही है जुडिशर क्या क रही है पार्लैमेंट के साथ आ गई 1971 में थीक है यह सब करम से बता रहा हुँमें commission में में अमेंडमेंट के थू जब पार्लेमेंट सामने आई तो उस अमेंडमेंड में ये बोला गया कि पार्लेमेंट जो है किसी भी fundamental right को average भी कर सकती है और उसको take away भी कर सकती है उसको हटा भी सकती है और ये सारी चीजे जो है article 13 के preview में नहीं आएंगी ये किस ने बोला पार्लेमेंट में तो पार्लेमेंट ता इस्टैप गोलगनार केस के बाद क्या था 24th amendment और 24 amendment के थू जो है इन्होंने इनकी जो जो चीज बोली थी उनको बिल्कुल बिप्री तरीके से पलट दिया और उन्होंने बोला कि पार्लेमेंट कें अमेंड ठीक है पार्लेमेंट कें एब्रेज और टेक अवे एनी फॉंडामेंटल राइड एंड इस विल नौट कम अंडर आर्टिकल 13 यह आर्टिकल 13 के प्रिव्यू में नहीं आएगा यहां तक आप तो टर्मनलोजी समझ में आ गई अब यूडिशरी भी मतलब सांद तो बैठेंगे नहीं पार्लेमेंट न जैस उसका उल्टा करा तो 1971 में हुआ था यह कब हुआ था दॉटर नंदन भारती ठीक है और इस में सुप्रिम कोर्ड ने डिया डॉक्टर राइन ओफ बैसिक स्ट्रक्चर ठीक है Supreme Court ने बोला ठीक है आपका 24 आमेटमेंट जो आपने कर दिया तो कर दिया ठीक है हम इसको जो है unvalid ठीक है या हम इसे null and void नहीं करते हैं इसकी validity रखते हैं लेकिन एक नई चीज और आगे क्या जो constitution में जो भी हिस्सा basic structure के अंदर आएगा उसको पार्लामेंट जो है उसको क्या नहीं कर सकती टेक अवे नहीं कर सकती ये किसम बोला केशम नंदर भारती केस में की basic structure के खिलाप से छेड़ा खानी नहीं कर सकती है पार्लामेंटल राइट जो है basic structure में आते हैं तो अब पार्लामेंट जो है average या take away नहीं कर सकती है पार्लामेंट चैन नौट एबरिज और टेक अवे एनी पंडामेंटल राइट विकाज इट्स कम्स अंडर basic structure ठीक है ना तो basic structure का सध्धान दी दे आउने सुत्त है धर्म है अब पार्लामेंट भी जो है चुप बैठने वाली नहीं थी इंद्रा गांदी इंद्रा नहरु गांदी केस जो है ये सामने आया ये सामने जो केस थर्टी नाइंट अमेंडमेंड के रूप में थर्टी नाइंडमेंड में पार्लामेंड ने बोला कि जो election होता है PM का और speaker क लोगसभा में वो जो है Supreme Court के jurisdiction में या किसी और court के सारे court कितने वी उनके jurisdiction में नहीं आएगा ये किस ने बोला था पारलेमेंट ने ठीक है तो पारलेमेंट जो है 1975 में ठीक है एक नए अमेंडिमेंट के साथ है उस अमेंड को बोलते हैं 39th amendment ठीक है 39th amendment में पारलेमेंड में बोला कि जो P.M. का election है और जो speaker का election है, किसमें cable लोग सवाव है, it will election of, ठीक है, पूरा लिख लो, election of PM comma speaker, रैकेट में लोग सवाव, will not come under jurisdiction of any code, किसी भी code के अंदर नहीं आएगा, ठीक है लोग कहते थे, इंदरा गांदी, जो है हार भी रही थी, ठीक है, चो कि कुछ गड़वड़ी हो गई थी, ठीक है, जब वो election लड़ी थी, फिर court ने उसको बला था कि नहीं, वो है हारी भी candidate है, वो जीती नहीं है, ठीक है, कुछ गड़वड़ी कर दी थी नहों ने, तो उसी के लिए amendment लाया था, कि ये बात जो है, judiciary में ना जाए, ठीक है, इंद्रा गांदी सरकार ने, उनिस सो पिचत्तर में थर्टी नाइंड्मेंड्मेंड की थू, ठीक है, फिर उसके बाद जो है, एकना समझ में आ गया, अभी जब इसको मैं मिटाता हूं, ठीक है, फिर योगी लिखने की जगन नहीं है, डाइंड्मेंड्मेंड्मेंड्मेंड जर्लाइफा, यह उसके था, में यह सुपरिम कोटन 189 अमेंड मेंड मेंड को रिजेक्ट करते था फिर पार्लमेंट जो है फूर्टी टूमेंड मेंड के साथ खाम जाये 42 जो है आमेंड्मेंड जो है 1976 में और इस अमेंड्मेंड ने पार्लेयामेंड को पार्लेमेंड को गर YEA Unlimited Power दी कि आमेंड्मेंड कर सकती है और वो जो आमेंड्मेंड है किसी भी कोड में पॉस्चन नहीं होगा यह जो कहना था किसका है अमेडमेंट 42 का तो पारलामेट जो है तो पारलामेंट जो है चैन अमेंड एनी लॉग एंड इत विल नॉट पॉस्चन इन एनी वोल कि अब बड़ा जो है पार्लामेंटमेंट में लिया था ग्यालिसमेंटमेंट के दुरूप कि हम कुछ भी कंच्चूशनल हम अमेंटमेंट करें कोई भी लॉन आए लेकिन उसको किसी भी कोड में जो है कोश्चन नहीं किया जाएगा फिर इसके बाद आया मिनर्वा मिल केस जो है कि सुप्रीम कोट ने इंवैलिट कर दिया आर्टिकल 42 के जो इस समय्टमेंट मेंट को ठीक है तो सुप्रीम कोट इंवैलिडेट प्रोवीजन अंदर आर्टिकल 42 नहीं बना था कि गलच कीज़े ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि जुडीशल रिवीवी क्या है बेसिक इ स्ट्रक्चर और बेसिक स्ट्रक्चर से तो ओल्लेटी च्राकानी करी नहीं सकते हैं यह किसमें कह दिया था केशवा नंद भार्ती केस में तो मिनर्वार मिल केस में भी मिनर्वार मिल केस में भी यह चीज रिफीट करी गई और 42 अमेंडमेंट में जो उन्होंने पावर लेगी उसको नलेंड बॉइड कर दिया है फिर इसके बाद जो है और लेडी सब किलियर होई गया कि जो है बेसिक स्ट्रक्चर से छिड़खानी नहीं कर सकती है पार्लामे कि बावन बाव केस जो था 1921 इस केस में सुप्रीम कोट ने क्या बोला था कि क्यूडिशल रुव्यू जो होता है वो सारे कंस्ट्यूशनल अमेंडमेंडमेंड एक्ट में लगाया जाएगा जो 24 अप्रेल 1973 के बार किये गए है तारिक याद रखनो 24 अप्रेल 1973 के बार ठीक जो भी कंस्ट्यूशनल अमेंडमेंडमेंड किये गए है उनमें जुडिशल रिजू अलाउड है जुडिशल रिजू इस अलाउड इन ओल्ड कंस्ट्यूशनल अमेंडमेंडमेंड एक्ट आफ्टर 24 अप्रेल 1973 तो इस तरीके लिए हमने यह अमेंडमेंडमेंड्स पड़े कैसे सरकार बीच में आई और फिर सरकार को कि जलत किये थी सुप्रेम पूर्णेट्स को फिर से श्ट्रट डाउन किया तो मोटा माटा हम देखें की जूडिशली की एक्टिव फंक्शनिंग भी बहुत जरूरी को भेजा है जिस काम के लिए आयना उनको हुकाम प्रॉपर तरीके से करना चाहिए नहीं तो जूडिशली जो है इंटर्फेर करेगी तो लाख में हम क्या लिखेंगे की अंदर अर्टिकल 50 सेपरेशन ऑफ पावर जूडिशली एक्टिव और लेजिसलेटिव सब की पावर चैक करना है उस पे ही जानतर श्त्रिक रहना चाहिए और जितने भी लॉव मेंकिंग ठीक है काम है किस पर छो देने चाहिए पार्लामेंट और स्टेट लेजिसलेटिव असेंबली पे इतना लिखे फुलिश्टॉप कर देना यहां पर जूडिशली का यारा टॉपिक जो ह अधिक जोडिश्य बहुत बड़ी है लेकिन अभी हमने क्या खतम करा जूडिशल अक्तिविजम जूडिशल ओर रिच और जूडिशल रिजीए थैंक यू बेरी मच पर वाचिंग इस वीडियो वाचिंग थे वीडियो एव गूट ब्लेस्टॉ